नमस्कार जी, मैं हूं पुनीत, आप देख रहे हैं Astro OPD. इसी प्रोग्राम में आपका तहे दिल से स्वागत करते हैं। एक बार फिर से हाजिर हैं आपके सामने ताकि कुछ ऐसी बातें हों जो सिर्फ और सिर्फ रोशनी की तरफ ले जाएं, कुछ ऐसी बातें हों जो कि अगर मन में मन मुटाव भी है वो भी सही हो जाएं, अगर ज़िंदगी में कुछ उलझने हैं तो वो सॉर्ट आउट हो जाएं, और अगर हमें लगता है कि हमें परेशानी है तो एक कदम हम बढ़ा सकें, हम आगे को चल सकें, हम पीछे को मुड़ के नहीं देखें। ज़रूरत होती है कभी-कभी चलते रहने की, क्योंकि ज़िंदगी हमें ये फ़लसफ़ा दे गई है कि चलती का नाम ज़िंदगी है, और जो रुक जाता है, ठहर जाता है, उसके लिए सिचुएशंस जो हैं वो प्रॉब्लमेटिक हो जाती हैं। तो हमें रुकना नहीं, हमें ठहरना नहीं। अगर स्टे कर भी गए हैं तो नज़रें सीधी मंजिल की तरफ होनी चाहिए। ये हमें ध्यान रखने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। Astro OPD में हमेशा पॉजिटिविटी जो है वो निकल के आती है, ऐसी बातें हम अक्सर करते हैं सो that हम खुद भी समझें और बाकी भी समझें कि ज़िंदगी खूबसूरत है। परेशानियां हैं कोई बात नहीं, लेकिन ज़िंदगी फिर भी खूबसूरत है। अब आज जो ग्रह की बात होने वाली है, आज जिसकी बात होने वाली है वो बहुत बड़ी बात होने वाली है। और उस बड़ी बात से पहले और गुड लक रिपोर्ट के बारे में बात करने से पहले, लकी व्यूअर से व्यूअर के बारे में बात करने से पहले, टिप ऑफ द डे से पहले हम आपको ये बता दें कि नीचे जो नंबर है, दिस इज़ फॉर यू, ये आपके लिए ही है। अपॉइंटमेंट लेनी है, मिलना है, फ़ोन पे बात करनी है, सबके लिए यही नंबर है। लेकिन कुछ भी हो वो अपॉइंटमेंट लेके हो, ये आपसे ज़रूर दरख्वास्त करते हैं। सो बात यह है, गुरु ट्रांजिट कर चुका है। कहाँ ट्रांजिट कर चुका है? इतना बड़ा ग्रह जब वो अपनी जगह से हिलेगा और वो किसी और राशि में जाएगा, मकर राशि में गया है, जब वो अपनी जगह बदलेगा तो जाहिर तौर पर बहुत बड़ा असर होगा, बहुत बड़ा इम्पैक्ट होगा। कहीं कुछ बुरा तो नहीं होने वाला, और अगर कुछ अच्छा होने वाला है तो हमें क्या मिलेगा? इस सब के बारे में आज सवालात करते हैं सुनील जी से। पहले अ, स्वागत कर लेते हैं। बहुत बहुत स्वागत है सुनील जी आपका।
नमस्कार पुनीत जी, नमस्कार जी।
सुनील जी, अ, बहुत बड़े ग्रह की बात है, उसके ट्रांजिशन की बात है, गुरु की बात है, तो फिर असर जो है वो क्या रहने वाला है, अच्छा या बुरा?
जी। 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 पुनीत जी, बहुत अच्छा टॉपिक आपने उठाया है। उसका कारण यह है कि आज की पोजीशन में जिनकी डिलीवरीज होने वाली हैं वो लोग परेशान में हैं, क्योंकि कुछ लोग मिले आके कि सर डिलीवरी होने वाली है, गुरु नीच के हो गए हैं, तो इस बच्चे की कुंडली में गुरु नीच के हो जाएंगे, क्या रहेगा, तो हमें टेंशन हो गई है, कोई उपाय बताइए। कोई उपाय करने की ज़रूरत नहीं है, और किसी तरह की परेशानी लेने के लिए भी कोई आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि लोग इस टाइम भाग रहे हैं कि गुरु नीच के हो गए हैं तो कोई हल ऐसे कर ले पहले कि बच्चा जो है वो उसको उसके ऊपर इम्पैक्ट ना आए। देखिए, आज जो स्थिति हुई है, गुरु शनि की राशि में शनि के साथ एंटर कर चुके हुए हैं और नीच भंग राजयोग तो है एज पर फॉर्मूला। वैदिक astrology का फॉर्मूले की बात करें तो नीच भंग राजयोग बन रहा है क्योंकि मालिक अपने खुद के घर में बैठा हुआ है, वहाँ पे गुरु जैसे बहुत बड़े ग्रह का जो है वो गोचर हो चुका हुआ है। पहले तो गुरु अपने आप में भी बहुत बड़े ग्रह हैं, इनको कोई दोष, बहुत रेयर दोष लगते हैं एज पर शास्त्र, as per astrology, as per वैदिक astrology इनको दोष कम लगते हैं क्योंकि खुद में गुरु हैं और सबके सबसे बड़े और सबसे आगे यही ग्रह हैं। ये विजडम के ग्रह हैं, ये आ, समझदारी के ग्रह हैं, विजडम है आपकी, समझदारी है आपकी। ये एक रिलीजियस ग्रह हैं, ये धार्मिकता के जो हैं रिप्रेजेंटेटिव हैं। तो अगर किसी नॉर्मल इंसान ने भी अगर ऐसा चोला डाला हो ऑरेंज कलर का, तो आपके मन में रिस्पेक्ट आती है कि ये कोई संत महात्मा है। तो ये गुरु की वजह से ही है कि आपके मन के अंदर रिस्पेक्ट आती है इनके लिए। सो, ये विजडम के प्लेनेट हैं, बहुत बड़े प्लेनेट हैं, नीच की राशि में आ चुके हुए हैं, Capricorn की राशि में आए हैं। Capricorn राशि जो एक सिस्टम की राशि है, अपने आप में एक सिस्टम है, रूल्स हैं, और जुपिटर है विजडम, जुपिटर है समझदारी, और जिस राशि में आ गए हैं वो सिस्टम की राशि है, वो रूल्स की राशि है। तो इनका गोचर हो गया, ये इसमें आ गए लोग आज की डेट में कुछ जिनके डिलीवरीज हैं वो परेशान हैं कि क्या होने वाला है, कुछ उपाय कर लें। उपाय कुछ करने की जरूरत नहीं है, बताऊंगा एंड में कि क्या करना चाहिए आपको, लेकिन डरने की जरूरत नहीं है, होने क्या वाला है और कुछ देर से हो भी रहा होगा, क्योंकि गुरु जब गोचर डिग्री के लिए अगर बात करें, हर एक इंसान की कुंडली अलग अलग है, हर इंसान की कुंडली के अंदर अलग अलग प्रेडिक्शंस हैं, अलग अलग ग्रहों की स्थिति है। अगर बात करें तो अगर सपोज करो ग्रह डिग्री के लिए बात की जाए तो आ, जब गोचर होना था तो नेटल चार्ट के अकॉर्डिंग गुरु कुछ टाइम पहले ही गोचर कई कुंडलियों में कर चुके थे। क्योंकि डिग्री के लिए अगर बात की जाए तो अगर सपोज कीजिए कि किसी की कुंडली में छः डिग्री या सात डिग्री के जो जुपिटर बैठे हुए हैं तो उनका गोचर हो चुका था, 24 डिग्रीज तक उनका गोचर जो है ऑलरेडी एप्लीकेबल इस कुंडली के ऊपर हो जाता है। सो, अलग अलग प्रेडिक्शन निकलेंगी, अलग अलग इसके जो हैं जो, जो रिजल्ट रहेंगे, लेकिन मोटा मोटा क्या रहेगा, अब होगा क्या, जुपिटर धार्मिकता के जो हैं रिप्रेजेंटेटिव, जुपिटर समझदारी सिस्टम की राशि में, इसको थोड़ा सा कनेक्ट करने की कोशिश करके समझने की कोशिश कीजिएगा कि अब होगा क्या, आप रूल्स बनाएंगे। जो बच्चे हो, हो रहे हैं या होने वाले हैं उनकी बात मैं नहीं कर रहा, ये लोग रूल बनाएंगे। कुछ ने तो ये जब गोचर होना था उससे पहले शुरू कर दिए होंगे कि मैं ऐसा करूंगा या ऐसा कर, मैं करूंगी। फॉर एग्जाम्पल हम बात करते हैं कि मैं सुबह जल्दी उठूंगा, मैं सैर शुरू करूंगा।
मैं सुबह जल्दी उठ के मैं रोज जिम जाना शुरू करूंगा। ऐसे रूल्स, ऐसी थिंकिंग आपके माइंड में इस टाइम चल रही है। आप रूल बनाने वाले हैं और वो रूल जो है उसके ऊपर आप स्ट्रिक्टली खड़े भी हो जाएंगे। ये रूल आप इंप्लीमेंट भी अपनी लाइफ में कर लेंगे। और ऐसे अब मैं बच्चों की तरफ आता हूं जो होने वाले हैं, जो इस पोजीशन में बच्चे पैदा होने वाले हैं, इस ग्रह की पोजीशन में, उनकी जिंदगी में डिसिप्लिन होगा, उनकी जिंदगी में रूल होंगे। ये बच्चे कहीं ना कहीं रिलीजियस होंगे, क्योंकि जुपिटर रिलीजियस प्लेनेट है, तो कहीं ना कहीं ये बच्चे रिलीजियस माइंड के होंगे और कहीं ना कहीं इनकी समझदारी आम इंसान से ज्यादा होगी, मैच्योरिटी लेवल बहुत ज्यादा होगा, क्योंकि शनि एज यानी कि बुजुर्ग, जुपिटर यानी कि गुरु, तो कहीं ना कहीं जब गुरु की बात की जाती है या गुरु या संत जो होते हैं वो समाज को एक अच्छा, अच्छा मैसेज देते हैं, ऐसा मैसेज देते हैं कि जिससे समाज जो है वो डिसिप्लिन में रहे, संस्कारों में रहे। तो जुपिटर संत जो होते हैं ये जुपिटर के अधीन आते हैं। ये जब बहुत बड़ा मंच एक शेयर करते हैं तो एक ही मैसेज कन्वे करते हैं समाज को कि आपने, आपने अपने अंदर डिसिप्लिन रखना है, धार्मिक रहिए, आप समाज की सेवा कीजिए। जितने भी अच्छे मैसेज होते हैं गुरु के थ्रू आते हैं। अगर आपने कोई गुरु धारण किए हुए हैं, जब आप उनके शिविर में जाते हैं तो आपको ऐसी ऐसी कथाएं सुनाई जाती हैं जिससे आप अपने, अपने आप को कनेक्ट करते हैं और आपको अच्छे संस्कारों की जो है वो आपको समझाने की कोशिश करते हैं। सो जुपिटर यहां आए हुए हैं तो ये बच्चे कहीं ना कहीं संत वृत्ति वाले होंगे। मैच्योर लेवल बहुत ज्यादा, मैच्योरिटी लेवल बहुत अच्छा होगा। जुपिटर अपने आप में एक मैच्योरिटी है, शनि अपने आप में मैच्योरिटी है। शनि एज्ड हैं, ग्रुप एज ग्रुप जो जिनका बड़ा होता है वो शनि के अधीन आते हैं, जिनके बाल सफेद होते हैं वो शनि के अधीन आते हैं। शनि और गुरु जो है कंजक्ट होने वाले हैं। डिग्रीकली जब गुरु ने गोचर किया था, अगर पॉइंट वन डिग्री के गुरु गोचर कर गए थे इस राशि में तो प्रेडिक्शन कुछ और थी। जैसे जैसे नजदीक जाएंगे तो, तो प्रेडिक्शन इसकी अपनी लाइफ, आपकी लाइफ में हैपनिंग चेंज होती जाएंगी। अब मैं आपको एक रोचक रिसर्च की बात बता देता हूं। 21 दिसंबर को, जो 2020 में 21 दिसंबर अभी आने वाला है, गुरु की और शनि की बहुत क्लोज कंजंक्शन होने वाली है। ये गुरु की और शनि की क्लोज कंजंक्शन 0.06 डिग्री जो है रह जाएगी और ये तीन सौ सत्तानवे साल के बाद ऐसा जो है ब्रह्मांड में होने वाला है। 397 इयर्स के बाद ऐसा ही स्थिति होने वाली है जब गुरु और शनि होंगे 0.06 डिग्री के क्लोज कंजंक्शन में आ जाएंगे। तो ये जो घटना दोबारा कब होगी? 376 साल के बाद। ये रिसर्च का पार्ट है, ये स्टडी का पार्ट है कि आपको ये चीज पता होनी चाहिए कि ये घटना कब हुई थी, आज कब होने जा रही है और आगे वाले टाइम में कब होने वाली है। 376 साल के बाद दोबारा ये घटना होगी जब गुरु और शनि बहुत, बहुत ज्यादा क्लोज कंजंक्शन में आएंगे। इस टाइम पे एक छोटा सा उपाय कीजिएगा, क्योंकि ये क्लोज कंजंक्शन है, प्लेनेट दोनों बहुत बड़े हैं और शनि जो है ये तो अपने आप में रूल्स हैं, ये अपने आप में डिसिप्लिन है, क्योंकि ये आउट ऑफ द बॉक्स नहीं जाते, Shani out of the box नहीं जाते। राहु की पोजीशन कुछ और है, राहु तो इतना ऑर्थोडॉक्स है, राहु रूल्स से तोड़ना जानता है। तो जुपिटर जो है ये भी डिसिप्लिन में रहना सिखाते हैं। जो शनि है वो तो पहले डिसिप्लिन के कारक हैं और ये आउट ऑफ द बॉक्स नहीं जाते, लिमिट्स से बाहर नहीं जाते। सो ये दोनों ग्रह इकट्ठे हो रहे हैं एक राशि में, सिस्टम की राशि में। सरकार की तरफ से सिस्टम बनेंगे। आजकल आपने देखा होगा बहुत सारे आंदोलन चल रहे हैं और बहुत जो हाई लेवल पे चल रहे हैं, जिसमें आम इंसान भी है इन्वॉल्व है, सरकार भी इन्वॉल्व है, बड़े बड़े जो मंत्रालय हैं वो भी जो है इन्वॉल्व हैं इसके अंदर। सो कुछ नए रूल्स बनेंगे। और कई बार क्या होता है, जैसे होगा क्या कि आपने रूल क्रिएट किया, आपने अपने अपना रूल किसी को बताया कि ये मेरा रूल है, तेरे को ऐसे चलना पड़ेगा, आपने रूल उसके ऊपर ये थोपने वाला टाइम चल रहा है। शनि गुरु इकट्ठे Capricorn में थोपने वाला टाइम है कि मैंने बनाया है, तेरे को इस हिसाब से चलना पड़ेगा। एक छोटी सी एग्जांपल देता हूं। एक फैमिली है, एक परिवार है जहां पे कुछ फैमिली मेंबर्स रहते हैं, फादर हैं, मदर हैं, बच्चे हैं, एक आधे भाई बहन भी साथ में रहते हैं। तो उसमें एक एग्जाम्पल के तौर पर समझिएगा कि फादर ने एक रूल बनाया कि आज से सभी खाना डाइनिंग टेबल पर बैठ के खाएंगे और सबको खाना पड़ेगा। ये चीज होने वाली है, इसको आप वो अपने कुंडली के हिसाब से मैच कर सकते हैं। तो वो रूल बनेगा आपके घर के अंदर। अब सबको तो ऐसा है नहीं है कि रूल जो पसंद आ जाए, तो वो रूल जो होगा आपके फादर ने इंप्लीमेंट कर दिया आपके ऊपर, लेकिन बच्चा इसको केवल रिजेक्ट कर देगा कि मैं ऐसा नहीं करने वाला, मैं तो आराम से उठूंगा, मैं तो बेड के ऊपर बैठ के खाना खाऊंगा, मेरे को पसंद नहीं है। वहां पे आप थोड़ा ऑफेंडेड महसूस करेंगे कि मेरे को ऑफेंड किया गया है, तो उसके उस टाइम पे इरिटेशन लेवल बढ़ेगा। इस पीरियड में बहुत पेशेंस रखने रखनी पड़ेगी आपको, ये पेशेंस का टाइम है, इसमें बहुत पेशेंस रखनी पड़ेगी, बहुत समझदारी से चलना पड़ेगा। सियाने कहते हैं, समझदार लोग कहते हैं कि जो प्रॉब्लम का हल सॉल्यूशन आराम से, शांति से, ठंडे दिमाग से किया जाए, वो उसका सॉल्यूशन बहुत अच्छा निकलता है। जल्दबाजी में और जल्द जल्दी जल्दी दिया हुआ डिसीजन गलत होने जाने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। सो, ये पेशेंस का टाइम है। फादर ने बोल दिया कि डाइनिंग टेबल पर सभी खाना खाएंगे, तो अगर कोई बच्चा ऑफेंड करेगा तो फादर को ऑफेंडेड महसूस होगा और वो चिढ़ेंगे, वो इरिटेट होंगे और हो सकता है कि बच्चे और फादर के बीच, पिता के बीच में कोई कला का क्लेश का कारण बन जाए। सो, ये वही पीरियड है, आपको थोड़ा सा जो सॉफ्ट रहना पड़ेगा। रूल बनाया है, ये होने वाला है, ये चीज़ इंप्लीमेंट होने वाली है, इसलिए बता रहा हूँ। इसका सोल्यूशन है कि आपको इसको थोड़ा सा सॉफ्ट तरीके से करना पड़ेगा, थोड़ा सा समझाना पड़ेगा, समझा के इस चीज़ को, रूल को आप अपनाइएगा या अपने फैमिली के ऊपर आप इसको इंप्लीमेंट कीजिएगा ताकि बच्चा इसको समझे, उसकी डेप्थ समझाइएगा कि कारण इसका क्या है, ये डिसिप्लिन बनाऊंगा मैं, इसके ये फ़ायदे होने वाले हैं, ये इससे इससे बेनिफिट होगा, इससे आपकी ज़िंदगी में जो है वो डिसिप्लिन आएगा। ये तरीके से समझाना पड़ेगा। इंप्लीमेंटेशन में आपको दिक्कत खड़ी हो जाएगी, जब ऑफेंड होगे तो आप चिढ़ेंगे। दूसरी बात, जो लोग नौकरी कर रहे हैं वो लोग अपने सीनियर से, सुपीरियर से बहसबाजी ना करें या फिर अपने सुपीरियर से बच के रहना पड़ेगा आपको। आप भी अपने रूल बना के अपने बॉस को देने वाले हैं।
हो सकता है कहीं के साथ हो भी गया हो, तो थोड़ा सा बच के रहिएगा, वरना नौकरी हाथ से निकल सकती है, क्योंकि आप अपने डिसीजन थोपने वाले हैं और बॉस की ईगो जब हर्ट होती है, क्योंकि एक राजा उसको एक आम इंसान, प्रजा का इंसान कुछ बोल दे तो वो इंसान, वो राजा अपने आप को आप, अपनी बेइज्जती महसूस करता है, तो उसको दंड भी दे देता है। सो इस टाइम पे, इस पीरियड में आपको अपने बॉस के साथ नौकरी करने वालों को भिड़ना नहीं है। अगर आपने कोई रूल, अपने आप कोई खोज की है तो आप अपने बॉस से आराम से बात कीजिए, लेकिन उसके रूल्स को अवॉइड मत कीजिए, उसके रूल्स को डिनाई मत कीजिएगा, वरना नौकरी हाथ से निकल सकती है। ये प्रेडिक्शन है आने वाले टाइम की। कुछ लोगों की शादियां नहीं हो रखी हुई हैं, वो लड़का ढूंढ रहे हैं या लड़की ढूंढ रहे हैं, तो इस पीरियड में वो भी मैच्योर होने के बहुत सारे जो है योग बनने वाले हैं। सो जैसे जैसे गुरु की डिग्री चेंज होती जाएगी, नज़दीक आते जाएंगे शनि से, वो अपने इनकी प्रोडिक्शन चेंज होती जाएंगी, हैपनिंग्स होती जाएंगी। शादी जिनकी नहीं हो रही उनकी शादी होगी, जिनके घर में परिवार आगे नहीं बढ़ रहा उनका परिवार आगे बढ़ेगा। ऐसा नहीं है कि गुरु नीच के होने वाले हैं और बहुत सारा तूफान आने वाला है, ऐसा कुछ नहीं है। हाँ, कुछ हलचल होगी और निजी लाइफ में भी होगी और बड़े लेवल पे भी होगी, तो इससे थोड़ा सा आपको मैच्योरिटी के साथ डील करना है इस सिचुएशन को। और जो बच्चे इस टाइम पैदा होने जा रहे हैं उनके लिए आप वरी मत कीजिए। जैसे मैंने पिछले एपिसोड में बताया था कि गजेंद्र मोक्ष का जो है पाठ किया करें, तो मदर को गजेंद्र मोक्ष का पाठ करना चाहिए, और ताकि बच्चे का जो जन्म हो बहुत आ, सही तरीके से हो, अच्छी वाइब्स उस बच्चे के अंदर जाएं और वो अच्छी वाइब्स लेके पैदा हो, ताकि बच्चे को भी दिक्कत ना आए, आपको भी दिक्कत ना आए। और ये दिमाग से टेंशन निकाल दीजिए कि नीच के गुरु पहले के पैदा होगा तो ज़िंदगी में पढ़ेगा नहीं, ऐसा नहीं होता। नीच के गुरु वाले लोग बहुत ज़्यादा पढ़ जाते हैं कई बार, ओवर एजुकेशन उनकी हो जाती है, आगे सेटल होना हो लेकिन एजुकेशन ओवर ले ले जाते हैं, क्योंकि पहली बात तो इनको सीखने की बहुत चाह होती है। गुरु नीच की राशि में सीखने की चाह बहुत देते हैं, रिसर्च की चाह बहुत देते हैं, तो बच्चे सीखते हैं, नॉलेज अच्छी होती है इनकी, लेकिन आगे जाके कई बार नॉलेज एक्सेप्ट नहीं, सोशली एक्सेप्ट नहीं हो पाती है। जब सोशली एक्सेप्ट नहीं होती है चीज़, क्योंकि गुरु है, जब गुरु आएंगे, कोई बहुत बड़े संत आपके घर में आएंगे तो आप वो जो बोलेंगे आप वैसा कर देते हैं, तो ये सोशली एक्सेप्ट हो जाती है, उनकी जो रूल्स होते हैं सोशली एक्सेप्ट भी हो जाते हैं। तो नीच के गुरु को लेकर चिंता मत कीजिए, बहुत ठीक टाइम है, कोई ऐसी बात नहीं है कि बच्चा पैदा होगा नीच का गुरु होगा पढ़ेगा नहीं, सेटल नहीं होगा, ऐसा कुछ नहीं है। सबकी Predictions अलग अलग हैं, ईश्वर ईश्वर ने सबकी किस्मत अलग अलग लिख के भेजी है, पेंडिंग कर्मा सब सबके अलग अलग हैं, सबके अलग अलग Predictions हैं, सबके अलग अलग results हैं। तो पैनिक में मत आइएगा, गजेंद्र मोक्ष का पाठ कीजिएगा। जुपिटर से जुड़ी हुई चीज़ें जो होती हैं, जैसे दाल होती है, चने की दाल होती है, ये आप मंदिर में जाके चढ़ा के आ सकते हैं, जब डिलीवरी का टाइम होता है उससे कुछ देर पहले ये चढ़ा के आ सकते हैं। और आ, किसी भी अफवाह से मत आप बचिए, अफवाह में मत आइए कि ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा, लाखों का पाठ करा लो, लाखों की पूजा करा लो, ऐसा कुछ नहीं होने वाला। धीरज रखिए, पेशेंस से काम लीजिए, सारा कुछ जो है ईश्वर अपने हाथ में लेके सब ठीक करेंगे।
तो अ, मुझे लगता है कि बहुत सारी बातें जो हैं वो एक ही गो में आपको मिल गई हैं। बहुत सारी बातें जो हैं वो अ, आज तक मुझे लगता नहीं है, क्योंकि ट्रांजिट जो है अभी ये साल सवा साल के लिए है, तो अ, इतनी गहन में किसी और ने बात अभी तक की भी नहीं होगी, लेकिन आपके सामने ये बात करना इस वजह से ज़रूरी था क्योंकि जो लोग, अ, जिन लोगों पे इसका गहन असर होगा उनके बारे में बात करना, उस बारे में बात करना इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट इस वक्त में और कुछ नहीं हो सकता है। तो इस पे हम आएंगे, ट्रांजिट पे दोबारा आएंगे वक्त मिला तो, लेकिन पहले हम गुड लक रिपोर्ट के बारे में बात कर लेते हैं, जान लेते हैं कि हमारे जो लकी व्यूअर है वो कौन है। ये वी के जोशी हैं, बीकानेर से हैं। कह रहे हैं कि मैं आपका प्रोग्राम जो है वो अक्सर देखता हूँ और मेरे पूरे परिवार में आपका प्रोग्राम जो है वो देखा जाता है, इवन रिश्तेदार भी जो प्रोग्राम है वो देखते हैं। कहते हैं कि मेरा बेटा बात नहीं मानता है। कह रहे हैं कि जैसे जैसे उसकी उम्र बढ़ गई है, बढ़ रही है, चौदह साल का है वो, जैसे जैसे एज बढ़ रही है उसके साथ वो अपनी ही करने लगा है और घर वालों के साथ भी बदतमीजी करता है, दादा दादी के साथ भी बदतमीजी करता है। पहले वो ऐसा नहीं था, लेकिन उम्र के साथ ऐसा हो रहा है। आप प्लीज़ मेरी गुड लक रिपोर्ट भेजिए और साथ में मैं उसकी भी डिटेल्स भेज रहा हूँ, मेरे साथ उसकी भी भेजिए ताकि पता चल सके कि वो ऐसा क्यों कर रहा है और ऐसा करना कब बंद करेगा।
इनका नाम आपने बताया वी के जोशी।
जी वी के जोशी।
जोशी जी नमस्कार। और आपके इस प्रश्न के ऊपर मैं पूरा एक एपिसोड करने वाला हूं। क्यों? बच्चों की परवरिश सही हो, आगे जाके तंग नहीं करते। कहीं ना कहीं कमी रहती है, उसका रिएक्शन आता है और फिर माँ बाप परेशान होते हैं कि बच्चा ऐसा हो गया। आप खुद आंखें बंद करके सोच के देख लीजिएगा कमी कहाँ पे है, कमी आपको मिल जाएगी। और बच्चों की परवरिश कैसे करनी है, ये कुंडली बनेगी, ये रिपोर्ट बनेगी, इसके ऊपर प्रेडिक्शंस आएंगी, इसके ऊपर उपाय आएंगे, मैं आपको सब कुछ दूंगा, लेकिन समझना ज़रूरी है। बात लॉजिक की हो तो समझना ज़रूरी है कि कैसे बच्चे खराब होते हैं, कैसे बच्चे राह भटकते हैं। अगला एपिसोड रहेगा ये, मैं वही करने वाला हूँ कि परिवार को कैसे बचाना है, क्योंकि जो समा आगे चल रहा है वो समा फेवर में नहीं चल रहा, बच्चों के फेवर में नहीं चल रहा। यूथ भटकाव की तरफ है, बहुत भटकाव है। और ये बातें तब समझ आती हैं जब उम्र के कुछ पड़ाव निकल जाते हैं, फिर बच्चा सोचता है कि ये मैंने क्या किया, मैंने अपनी ज़िंदगी के गोल्डन टाइम को तो वेस्ट कर दिया। अब मैं आगे एक सीरीज शुरू करने जा रहा हूँ, वो सीरीज़ परिवार के ऊपर रहेगी, ग्रहों के साथ कनेक्ट करके आपको इसकी मैं इन्फॉर्मेशन दूंगा कि कैसे परिवार को स्टार्ट करना चाहिए, बच्चों को क्या सिखाना चाहिए, बच्चों को कैसे बच्चे की परवरिश करें आप कि बच्चा जो है आपका इस वृत्ति का ना हो जाए कि आपको कल को कलंक लगा दे। तो ये जोशी जी के प्रश्न के ऊपर ही दिमाग में मेरे आया ये एपिसोड के लिए कि परिवार बचाने के लिए कोई कोई कोशिश नहीं कर रहा। तो हमें आ, हमारी एक मॉरल ड्यूटी समाज की तरफ बनती है, वो इस मंच पे शेयर होगी कि कौन से उपाय माँ को करने चाहिए, कौन से बाप को है उपाय करने चाहिए, बर्थ के टाइम पे क्या करना चाहिए, बच्चे थोड़े बड़े हों क्या करना चाहिए। एक पूरा एक परिवार के ऊपर एपिसोड करेंगे ताकि आप पूरे परिवार के साथ बैठ के उसको देख सकें, बच्चों को दिखा सकें। बच्चों, क्योंकि यूथ बहुत जुड़ रहा है Astro OPD के साथ। हमारे इस Astro OPD का जब स्टार्ट हुआ था तो यही सोच थी कि परिवार जो है बचाने हैं।
मैं तब भी परिवार बचाने की बात करता था, मैं आज भी परिवार बचाने की बात करता हूँ कि परिवार को कैसे बचाना है, जो जो मतलब कि जड़ हो वो कैसे मजबूत हो। बच्चा पैदा हुआ, पैदा होने के बाद कैसे उसकी परवरिश करें, क्या उपाय आपको जनरल करने चाहिए घर के अंदर, क्या चीज़ें करनी चाहिए कि आपकी एनर्जी जो अच्छी एनर्जी है वो बच्चों को ट्रांसफ़र हो। सो, आप जुड़े रहिएगा, नेक्स्ट एपिसोड हमें परिवार के ऊपर ही है, तो आपकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन आपको विद रिपोर्ट मेरे हाथ से लिखे हुए रेमेडीज़ आपको मिल जाएंगी, वो उपाय कीजिएगा। कोशिश ये करेंगे कि बच्चा सद्बुद्धि उसकी जो है काम करे और वो बच्चा जो है वो सही काम करना शुरू करे, कम, कम से कम, क्योंकि दुख होता है ऐसी बात सुन के जब माँ बाप के आगे बच्चे बदतमीजी से पेश आते हैं, बहुत दुख होता है। सो नेक्स्ट एपिसोड इसी पे रहेगा पूरी डिटेल में, और परिवार बचाने के लिए मैं एक सीरीज शुरू कर रहा हूँ, वो सीरीज के साथ आप जुड़े रहिएगा। वैसे कीजिएगा, ज़रूर हम परिवारों को बचाने की कोशिश भी करेंगे और परिवार बचाएंगे भी ज़रूर।
मुझे लगता है कि आज की डेट में इससे पुण्य का काम और कोई नहीं हो सकता जब हम परिवार बचा लें, क्योंकि पैसा भी आना जाना है, इवन सांसें भी आनी जानी है, लेकिन जितना वक्त है अगर वो अच्छे से नहीं बिता रहे हैं, ज़िंदगी काटना और ज़िंदगी जीना दो चीज़ों में फ़र्क है। सो ये फ़र्क जो समझना बहुत ज़रूरी है। ज़िंदगी काट तो कोई भी लेता है, लेकिन हमें ज़िंदगी को जीना है, इस बात पे ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ट्रांजिट की बात आज हुई, गुरु के ट्रांजिट की बात हुई जो मकर राशि में आ चुका है। अ, सबसे अच्छी बात क्या रहेगी इसमें?
सबसे अच्छी बात रहेगी कि जैसे मैंने बताया कि गुरु बहुत बड़े ग्रह हैं और गोचर वहाँ है जहाँ पे नीच के हो जाते हैं, तो ये रूल्स की राशि है, ये सिस्टम की राशि है, ये आपके प्रोफेशनल एनवायरनमेंट की राशि है। यहाँ पे जुपिटर आ रहे हैं, प्रोफेशनली संभल के रहना पड़ेगा। अच्छा क्या रहेगा इसमें कि आपके रूल्स बनाए हुए सोशली एक्सेप्ट हो जाएंगे। इनिशियली रिएक्शन आ सकता है आपको किसी भी फील्ड में, मैं नौकरी की पर्टिकुलर प्रोफेशन की बात भी कर रहा हूं और घर के अंदर की बात भी कर रहा हूं। दसवां घर एक्टिव होने जा रहा है, दसवीं राशि एक्टिव होने जा रही है और जो कि हो चुकी हुई है, और ये जो एक्टिवेशन है इसमें आपके रूल्स, क्योंकि जहां गुरु की बात आती है वहां पे सोशली एक्सेप्टेंस होती है। जब कोई शादी होती है, सपोज कीजिए जब कोई शादी सभी के रजामंदी में होती है, जब जुपिटर का दृष्टि हो आपकी शादी वाले हाउस पे, चाहे आप लव मैरिज कर रहे हैं चाहे आप अरेंज मैरिज कर रहे हैं, अगर गुरु की एक टेक्निकल पॉइंट है, कुंडली आप देखते हैं तो एस्ट्रोलॉजर्स को काम आएगा ये जो मैं पॉइंट बताने जा रहा हूं। जब गुरु की दृष्टि आती है सप्तम हाउस के ऊपर, जब गुरु की दृष्टि आती है किसी पांच सात नौ किसी तरह की दृष्टि जो कनेक्शन बनता है सेवंथ हाउस के साथ, तो ऐसी मैरिज, चाहे वो मैरिज आपके लव मैरिज हो चाहे अरेंज हो, वो सोशली एक्सेप्ट होती है, उसको एक्सेप्ट कर लिया जाता है। आपने देखा होगा कि अगर लव मैरिज की बात होती है तो पेरेंट्स बहुत खुशी से एक्सेप्ट करते हैं, सर हमें कोई दिक्कत नहीं है, हमारा बच्चा जहां करेगा वो ठीक करेगा, वो समझदार है, समझदार है और सोशली एक्सेप्टेंस मिल जाती है। जब बात करते हैं हम राहु की, तो राहु में सोशली एक्सेप्टेंस नहीं होती, क्योंकि राहु डिप्लोमेटिक प्लेनेट है, राहु डिप्लोमेसी है, पॉलिटिक्स है।
इस राहु का जब इन्वॉल्वमेंट होता है रिलेशनशिप के अंदर तो रिश्तों में पॉलिटिक्स आ जाती है। उस शादी के पीछे कहीं ना कहीं जो है फायदा नुकसान आप पहले ही सोच लेते हैं। पेरेंट्स कह देते हैं कि सर आगे जाके ये होने वाला है, मुझे पता है ये लड़की के साथ शादी करेगा आगे जाके ये होगा, या मुझे पता है ये लड़के के साथ शादी करने जा रही है ये लड़की, आगे जाके इसको परेशान होना पड़ेगा, ये रो के वापस आएगी। ये राहु की जो कनेक्शन होता है सेवंथ हाउस के साथ, ये सोशली एक्सेप्टेंस नहीं देता। लोग एक्सेप्ट नहीं करते इस रिलेशनशिप को, लोग एक्सेप्ट नहीं करते इस शादी को। तो जुपिटर में अच्छा ये होने वाला है। स्टीक क्वेश्चन का सटीक आंसर, सोशली एक्सेप्टेंस आपकी तरफ से, आपके रूल्स की तरफ से, जो आपने रूल बनाए हैं वो सोशली लेटर ऑन एक्सेप्ट हो जाएंगे।
तो फिर इससे बढ़िया बात जो है वो और क्या हो सकती है, क्योंकि अदरवाइज जब भी कोई नॉर्म बनती है, रूल बनती है, समटाइम्स उसको अपनाने के लिए या दुनिया को जताने के लिए कि ये सही है, सालों सालों लग जाते हैं, समटाइम्स एन एरा लग जाता है, लेकिन उसके बाद भी उस चीज़ की एक्सेप्टेंस नहीं होती। लेकिन ये ऐसा पीरियड जो है वो नहीं रहने वाला, इसमें जो रूल्स होंगे वो एक्सेप्ट हो सकते हैं, होंगे। तो जाते जाते tip of the day.
Tip of the day हमारा एपिसोड का जो हमारे शो का असूल है, तो सभी के लिए एक एपिसोड है। अ, अपने घर का झाड़ू जो जिसे आप सफाई करते हैं, इसको छुपा के रखा कीजिए। ये आपकी घर की बरकत है। लक्ष्मी सीधी सीधी आपके झाड़ू के साथ जुड़ी हुई है, तो झाड़ू जो है ये छुपा के रखा कीजिए, किसी के नज़र के सामने नहीं होना चाहिए। घर में बरकत रुकी रहती है। छोटी सी बात है, लेकिन कई बार लोग कहते हैं सर बरकत नहीं है। तो ये अगर आपने किया हुआ है, झाड़ू अगर आपने लोगों के सामने रखा हुआ है, कोई ऐसी जगह पे रखा है जिस पे हर गेस्ट की नज़र पड़ रही है, वहाँ से हटा के इसको ऐसी जगह रखिए जहाँ पे किसी की नज़र, आपके फैमिली मेंबर के अलावा किसी की नज़र ना जाए। ये छोटा सा टिप भी है, सलाह भी है और आपको बहुत काम आएगी।
तो झाड़ू छुपा के रखिए, लेकिन पॉजिटिविटी जितनी दिखानी है दिखा दीजिए, क्योंकि ये एपिसोड ही उसके लिए है। तो जाते जाते यही कहेंगे, अपना बहुत बहुत ध्यान रखिए, और ये जो नंबर्स हैं ये आप ही के लिए हैं। हम पॉजिटिविटी की बात करते हैं, हम अच्छी ज़िंदगी की बात करते हैं, शुरुआत हो सकता है कि इन्हीं नंबर्स के साथ हो। ध्यान रखिए, धन्यवाद।